Hello learners, welcome to channel. तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ यानी कि Uttar Pradesh subordinate service selection commission UP triple S C ने forest guard Van Daroga main 2022 examination के लिए Notification जारी कर दिया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो 17 अक्टूबर 2022 से शुरू होगा और 6 नवंबर 2022 तक जो है आप इसमें apply कर सकते हैं, आवेदन और शुल्क जमा कर सकते हैं। वहीं पे शुल्क समायोजन और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 13 नवंबर 2022 होगा। तो बात हो गई इंपॉर्टेंट डेट की। तो 17 अक्टूबर से 6 नवंबर के बीच में आपको सभी काम कर लेना है अगर आप भी वन दरोगा के लिए apply करना चाहते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखें कि जो जिन लोगों ने पीईटी एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया होगा 2021 का, उनको जो वैलिड स्कोर कार्ड मिलेगा वही लोग यहाँ पे जो है apply कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वन दरोगा मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग उनके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पीईटी 2021 के स्कोर के आधार पर की जाएगी। अतः इस परीक्षा में प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो पीईटी 2021 में सम्मिलित हुए थे और उन्हें आयोग द्वारा वैध संख्यात्मक स्कोर कार्ड जारी किया गया है। क्लियर। तो वहाँ पे प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 में एब्सोल्यूट स्कोर अथवा नॉर्मलाइज्ड स्कोर में शून्य या उससे कम यानी कि नकारात्मक यानी कि निगेटिव अंक अगर किसी का होगा तो उसकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं की जाएगी। यानी कि अगर आपका पीईटी 2021 में जीरो या फिर माइनस में है तो आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं की जाएगी। तो आपको यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान रखना है। बात कर लें आवेदन शुल्क की यानी कि एप्लीकेशन फ़ी क्या होगी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी कैटेगरी के, चाहे आप जनरल हो या फिर ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, आपको जो है पच्चीस रुपये जो है यहाँ पे आपको ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करना होगा अभी Online Form भरते वक्त। क्लियर। तो यहाँ पर टोटल सात सौ एक सेवन ज़ीरो वन पोस्ट की वैकेंसी है यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो वेतन बैंड वन, वेतन वन बावन सौ रुपये से बीस हज़ार दो सौ रुपये होगा, प्लस ग्रेड पे जो है यहाँ पे अट्ठाईस सौ रुपये का मिलेगा। लेवल फाइव का जो होगा पे लेवल, तो मैट्रिक्स जो होगा यहाँ पे उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ रुपये का ये पे मैट्रिक्स होगा। तो इक्कीस से चालीस एज की बात करें तो मिनिमम एज इक्कीस और मैक्सिमम एज चालीस होनी चाहिए। अनरिजर्व के लिए दो सौ अठासी सीट हैं, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ साठ, अनुसूचित जनजाति के लिए बीस, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए एक सौ तिरसठ सीट हैं और वहीं पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में सत्तर सीट है। तो टोटल सात सौ एक सीट यहाँ पे वन एवं वन जीव विभाग में वन दरोगा के लिए जो है यहाँ पे आई हुई है, Notification आई हुई है। क्लियर। बात कर लें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो अनिवार्य अर्हता शैक्षिक में अनिवार्य अर्हता यानी कि कंपलसरी जो आपके पास होनी चाहिए, that is one दरोगा के पद भर्ती है तो किसी अभ्यर्थी के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से गणित यानी कि मैथमेटिक्स, भौतिक विज्ञान फिजिक्स, रसायन विज्ञान केमिस्ट्री, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, वानिकी, भूगर्भ विज्ञान, कृषि, सांख्यिकी, पर्यावरण विज्ञान में से दो या अधिक विषय के साथ स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन उपाधि अथवा अभियांत्रिक में स्नातक उपाधि या पशु चिकित्सा विज्ञान में स्नातक उपाधि धारित करना या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता धारित करना आवश्यक होगा। तो आपके पास ग्रेजुएशन इन सभी स्ट्रीम में से होने चाहिए तो आप जो है apply कर सकते हैं। वहीं पे अधिमानी अर्हता है यानी कि अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थी को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा जिसने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक की सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी में बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, तो उनको जो यहाँ पे अधिमानी अर्हता भी दी जाएगी। तो आयु सीमा हमने पहले ही बात कर ली कि 21 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए और जो निर्णायक तिथि होगी वो 1 जुलाई 2022 होगी, यानी कि 1 जुलाई 2022 को आपकी एज जो है 21 वर्ष से ज़्यादा और 40 वर्ष से कम होनी चाहिए। जो सिलेक्शन की बात करें तो यहाँ पे पहले तो मेंस एग्जाम होगा, यहाँ पे रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, लिखित परीक्षा यहाँ पे कंडक्ट कराई जाएगी। उसके बाद फिर आपका जो शारीरिक मानक परीक्षण और शारीरिक स्वस्थता परीक्षण भी किया जाएगा। तो यहाँ पे शारीरिक मानक की बात करें तो अगर पुरुष कैटेगरी में है, मेल हैं आप, तो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर की ऊंचाई, चौरासी सेंटीमीटर सीने का घेरा फुलाने पर और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए। वहीं पे महिला की बात करें, फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो 150 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए, उन्यासी सेंटीमीटर, 79 सेंटीमीटर सीने का घेरा यानी कि फुलाने पर और फैलाव पाँच सेंटीमीटर सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं पे अनुसूचित जनजातियों, गोरखा, नेपाली, गढ़वाली, कुमाऊनी मूलवंश के अभ्यर्थी के मामले में जो न्यूनतम ऊंचाई है उसमें छूट दी गई है। तो यहाँ पे अगर आप इन सब जिस आते हैं और पुरुष हैं तो एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और अगर फीमेल कैंडिडेट है तो 145 सेंटीमीटर आपकी ऊंचाई होनी चाहिए। वहीं पे शारीरिक मानक में आपको जो है पुरुष अभ्यर्थियों को चार घंटे में 25 किलोमीटर की जो है पैदल चाल चलनी होगी। वहीं पे महिला अभ्यर्थियों के लिए चार घंटे में चौदह किलोमीटर की पैदल चाल जो है परीक्षण में अर्हता प्राप्त करने की अपेक्षा की गई है। यानी कि चार घंटे में 25 किलोमीटर मेल कैंडिडेट को चलना होगा, वहीं पे चार घंटे में 14 किलोमीटर जो है फीमेल कैंडिडेट्स को चलना होगा। क्लियर। तो वन दरोगा की लिखित परीक्षा है तो विज्ञापित पदों के सापेक्ष श्रेणीवार पंद्रह गुना अभ्यर्थियों अंतिम कट ऑफ अंक परसेंटाइल स्कोर धारित करने वाले समस्त अभ्यर्थियों को सम्मिलित करते हुए को मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। यानी कि यहाँ पे 701 वैकेंसी है तो 701 का 15 गुना जो है यहाँ पे आपको बुलाया जाएगा, तो 15 गुना लोगों को जो है शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। तो अगर आपने भी PET 2021 का एग्जामिनेशन दिया था, वैलिड स्कोर कार्ड आपके पास है, ज़ीरो या फिर नेगेटिव मार्किंग नहीं है पीईटी में, तो आप 17 अक्टूबर से 6 नवंबर के बीच में apply कर सकते हैं वन दरोगा मुख्य परीक्षा के लिए। और साथ ही साथ अगर आपके पास वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए जो कि हमने वीडियो में बताई है। Wish you all the best, keep watching.